नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार और आप देख रहे हैं Sports Hour. ये क्या कर दिया Netherlands ने कल? जी हां, Netherlands ने South Africa को अड़तीस रन से हराकर इस वर्ल्ड कप का दूसरा बड़ा उलटफेर कर दिया है। इस तरीके से जैसा कि हमने देखा कि पहला उलटफेर इस वर्ल्ड कप का किस तरीके से अफगानिस्तान ने इंग्लैंड को हराकर किया था, लेकिन कल जो धर्मशाला में तैंतालीस तैंतालीस ओवर का यह मैच खेला गया था, इस मैच में Netherlands ने बहुत बड़ा उलटफेर किया है और इस वर्ल्ड कप की कंटेंडर मानी जा रही मजबूत South Africa को अड़तीस रन से हरा दिया है Netherlands ने। तो लेकिन इस वीडियो में जो है हम बात करेंगे तीन ऐसे प्लेयर की जो आज ठीक है इस वक्त Netherlands के लिए खेल रहे हैं, लेकिन इससे पहले वो South Africa के लिए भी खेल चुके हैं। तो कौन है वो तीन प्लेयर, आइए बारी बारी से आपको उनसे रूबरू करवाते हैं। तो वो जो पहला नाम है Sybrand Engelbrecht का, जो हमारे पीछे आप देख पा रहे होंगे, ये है Sybrand Engelbrecht, जो Netherlands के लिए हमें कल के मैच में खेलते हुए दिखे हैं। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि ये South Africa के लिए भी अंडर 19 cricket खेल चुके हैं। इसके बाद जो दूसरा नाम है Roelof Van Der Merwe. तो Roelof Van Der Merwe के बारे में हम सभी जानते हैं, इस वक्त ये Netherlands की टीम का हिस्सा है, लेकिन Roelof Van Der Merwe इससे पहले South Africa के लिए भी अंडर 19 cricket खेल चुके हैं। और जो तीसरा और आखिरी नाम है वो है Colin Ackermann का। आप हमारे पीछे Ackermann को देख पा रहे होंगे किस तरीके से Colin Ackermann Netherlands के एक विस्फोटक बल्लेबाज माने जाते हैं, लेकिन Colin Ackermann भी इससे पहले South Africa के लिए अंडर 19 cricket खेल चुके हैं। तो ये तीन वो ऐसे खिलाड़ी रहे हैं जो कल के मैच में हमें Netherlands की टीम की तरफ से खेलते हुए दिखे हैं, लेकिन इससे पहले जो इनका पास्ट इतिहास रहा है ये South Africa के लिए भी खेल चुके हैं। और जिस तरीके से Netherlands की टीम ने कल मजबूत South Africa को अड़तीस रन से हराकर बहुत बड़ा उलटफेर किया है इस वर्ल्ड कप का, तो उसमें इन तीनों का योगदान भी काफी अहम हो जाता है। जिस तरीके से मर्व ने अफ्रीका के टॉप ऑर्डर को ध्वस्त कर दिया, एंगल Engelbrecht की बात करें तो इन्होंने शानदार खेल दिखाया है कल के मैच में। इसके अलावा Ackermann कुछ हालांकि बड़ा स्कोर नहीं कर पाए, लेकिन इनकी भी जो कुछ भूमिका रही ग्राउंड पे, चाहे फील्ड से हो या थोड़े बहुत रन से हो, इन्होंने भी अपना अहम योगदान इस मैच में दिखाया। तो एक बार एक और डिटेल टेक्स्ट के जरिए एक बार डिटेल में आपको बता देते हैं इन तीनों के बारे में। Colin Ackermann घरेलू cricket में South Africa का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं, जैसा हमने आपको पहले भी बताया था, लेकिन अब netherland team के लिए खेलते हैं। इसके अलावा Sybrand Engelbrecht साउथ अफ्रीकी अंडर 19 टीम का हिस्सा रह चुके हैं। इस तरह Roelof Van Der Merwe under 19 और इंटरनेशनल cricket South Africa के लिए खेले, लेकिन कल अपनी पूर्व टीम के खिलाफ मैदान पर उतरे।
तो इस तरीके से ये तीन, वो कहते हैं घर का भेदी लंका ढाए, तो ये तीन वो प्लेयर है जो पहले South Africa के लिए खेलते थे और अब जो है Netherlands के लिए खेलते हैं। और इसीलिए हमने बैक टू बैक दो वर्ल्ड कप में देखा है किस तरीके से पहले Netherlands की टीम जो लास्ट एक वर्ल्ड कप में हमने देखा किस तरीके से South Africa को वर्ल्ड कप से बाहर कर देती है और इस वर्ल्ड कप में एक बार फिर से South Africa को लीग मैच में हरा देती है। अफ्रीका पे एक जो टैग लगा था चोकर्स का, जो एक बहुत बुरा टैग है, कोई भी टीम नहीं चाहेगी कि उनके ऊपर यह टैग लगे। यह टैग शायद अब तक बरकरार है South Africa के साथ, लेकिन हमने जैसा देखा था South Africa की टीम को किस तरीके से वो लीग मैच ये टीम बेहतर खेलती थी और इस वर्ल्ड कप में भी दो लीग मैच अफ्रीका ने बेहतर खेला, लेकिन हम सब जानते थे ठीक है बड़े मैच में, नॉकआउट मैच में अफ्रीका की टीम चोक करती हुई दिखती है, लेकिन South Africa की टीम कल लीग मैच में ही चोक कर गई Netherlands के खिलाफ। तो एक तरह से कहे तो Netherlands की टीम South Africa पर अपना खौफ बनाती हुई दिख रही है और आने वाले समय में अब तो यही लगता है कि South Africa की टीम जब जब Netherlands से भिड़ेगी तो उनके मन में कहीं ना कहीं खौफ रहेगा। और South Africa की टीम का इस बार जो जिम्मा मिला है वो टेम्बा बावुमा को मिला है। तो South Africa की कप्तानी टेम्बा बावुमा कर रहे हैं और टेम्बा बावुमा के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि अपनी टीम को ना सिर्फ आगे तक ले जाए बल्कि पहली मर्तबा पहला वर्ल्ड कप तो दिलाए कम से कम South Africa को, क्योंकि अफ्रीका के फैंस का कई बार दिल टूटा है। अफ्रीका के फैंस एक एक वर्ल्ड कप तो डिजर्व करते ही हैं और टेम्बा बावुमा के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि अपनी टीम को ये जो चोकर्स का धब्बा लगा ये धब्बा हटाए अपनी टीम से और आगे तक लेकर जाए। लेकिन जिस तरीके से एकदम से Netherlands के खिलाफ अफ्रीका की टीम कोलैप्स कर गई है, इससे उबर पाना अफ्रीका के लिए भी आसान नहीं होगा, क्योंकि ये वर्ल्ड कप किसी के लिए भी, चाहे वो दसवें नंबर की टीम हो या पहले नंबर की टीम हो, यह वर्ल्ड कप आसान नहीं रहने वाला है। इस वर्ल्ड कप में और भी कई बड़े उलटफेर जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ेगा हमें देखने को मिलेंगे। तो बाकी जिस तरीके से कल उलटफेर किया है Netherlands की टीम ने, इस पे आपका क्या कहना है, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में दें। और बाकी ये जो तीन प्लेयर हमारे पीछे आप देख पा रहे होंगे, इन तीन प्लेयर के बारे में आपका क्या कहना है, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो में इतना ही, दीजिए इजाजत, जय हिंद, जय भारत।